ख़बर यूपी के सीता पुर्जनपत के थाना मचरहिटा छेते से हैं जहां कुंदॉली गौँ में जरजर विजली के तारों से निकली चिंगारी किसानों के गन्नों की फसल को आग के हवाले कर गई कुंदॉली गाउन निवासी किसानों ने विजली विभाग के आधिकारियों पर आरौत लगाते उए कहा है कि इनके लापरवाही के चलते लगग साच से सत्तर भीगा गन्ने की फसल हम लोगों की जल गई इस मेंगाई में क्या करेंगे बड़ी मेंद से गन्ने की फसल पैदा की जाती है जब आग लग कर राक में बदल जाती है तब हम लोगों को अपना घर चलाना भी मुश्किल हो जाता है ये बात कौन समझेगा सियराम ने बताए कि हमारा दस भीगा गन्ना जल गया हम तो बरवाद हो गये साहब कौन देगा लागत ये कहकर सोनेशी फवक कर रो पड़ा वही राजेश ने बताए कि आठ भीगा गन्ना इन विजली विभाद की करमचारियों की लापरवाही के चलते जल गया हम तो बरवाद हो गये वही कई किसानों ने अपने अपने भीगों को जलता देख अपनी निराशा व्यक्त की वही किसानों ने बताए कि फायर विगेट मचरहिटा पुलिस को ततकाल सुचना देने के बाबजूद भी लगबग दो से धाई घंटे बाद मचरहिटा पुलिस वा फायर विगेट की गारी मौके पर पहुची तब तक हम किसानों ने कई गाउं के लोग मिलकर उस आथ पर लगबग काबू पा लिया था तब जाकर फायर विगेट की गारी मौके पर पहुची यदि एक घंटे पहले फायर विगेट की गारी आजाती तो इतना नुकसान शायद नहीं होता वही जब बिजली विबाग की अदकारी SDOS के वर्मा से बात की गई तो उन्होंने साफ इंकार करते हुए ये कहा कि बिजली विबाग से कोई लेना नेना नहीं है ना बिजली लाइन से आग लगी है ना ही कोई तार टूटा है ये किसान गलत आरोप लगा रहे हैं वही लेकपाल भी मौके पर नहीं पहुचे जब मिर्शित उब्रजानिकारी का नंबर लगाए गया तो वो भी नहीं लगा फिलाल किसान के हालात बेहाल है जर्मत न्यूस के लिए सीता पूर से अनूप पांडे की रिपोर्ट